Hi everyone this is Knowledge Topper और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनाब memo या memorandum writing के बारे में कि memo या memorandum writing क्या होती है या आप इसको business memo भी कह सकते हैं बेसिकली। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या होता है, ठीक है ना, उसके बाद हम इसका पर्पस जानेंगे और मैंने आप लोगों के लिए यू नो पूरा Sample तैयार करके रखा है जो कि पूरे format के साथ मैं आपको समझाऊंगा इसी पर्टिकुलर वीडियो के एंड में, ठीक है। ये पूरा मैंने आप लोगों के लिए प्रिपेयर करके रखा है, तो प्लीज़ मेक श्योर करिएगा वीडियो को एंड तक देखिएगा। बहुत इन्फॉर्मेटिव आप लोगों के लिए बहुत आसान टॉपिक है और बहुत ईजिली आप लोगों का समझ में आ जाएगा। इस पूरे Sample का यू नो एक एक चीज़ मैं आपको समझाऊंगा, हर एक पॉइंट, ठीक है ना। तो आइए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि memo या memorandum क्या होता है ताकि यू नो हमारे माइंड में एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आ जाए। तो बेसिकली memo या memorandum जो है ना वो एक कम्युनिकेशन टूल है जो कि you know within the organization इस्तेमाल किया जाता है। जैसे यू नो कंपनी में यू नो कोई अनाउंसमेंट होती है या एक एम्प्लॉय दूसरे एम्प्लॉय को यू नो रिक्वेस्ट भेजता है, ठीक है ना, या कोई भी अपडेट्स होती हैं, ठीक है ना, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो कि एम्प्लॉयज़ के साथ यू नो कम्युनिकेट की जाती है, या यू नो ऑर्गेनाइजेशन में जितने लेवल्स होते हैं एक लेवल से दूसरे लेवल में यू नो कोई भी हमने इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करनी है तो हम memo का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये एक बेसिक सी यू नो डेफिनेशन है memo या memorandum की, जिसमें हम बात करते हैं कि बेसिकली एक कम्युनिकेशन टूल है विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो यूज़ किया जाता है। आ, कोई भी रिक्वेस्ट होती है या कोई भी अपडेट होती है या कोई भी इंफॉर्मेशन होती है उसके लिए memo का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। अगर हम memo के पर्पस के बारे में बात करें तो बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि memo जो है वो इंटरनल कम्युनिकेशन टूल है जो कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना, यानी विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद सेकंड पॉइंट ये है कि बेसिकली यू नो memo हमेशा ब्रीफ कंसाइज होना चाहिए, ठीक है ना। बेसिकली जो मेन पर्पस है कि एफिशिएंटली तौर पे जो नो कम्युनिकेशन पास हो, इन्फॉर्मेशन पास हो, तो that is the reason why हम memo का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो कॉमन पर्पस है memo का वो है जनाब के यू नो कंपनी में कोई अनाउंसमेंट भेजनी होती है या यू नो किसी से रिक्वेस्ट करनी होती है, एक एम्प्लॉय को दूसरे एम्प्लॉय से रिक्वेस्ट करनी है, ठीक है ना, या कोई रिमाइंडर सेंड करने हैं। मिसाल के तौर पे एक असिस्टेंट मैनेजर जो है वो मीटिंग के बारे में अपने मैनेजर को रिमाइंड करा रहा है तो उसमें memo का इस्तेमाल करेगा, ठीक है। उसके बाद कोई भी अपडेट्स वगैरह यू नो ऑर्गेनाइजेशन में एक डिपार्टमेंट में या different you know levels of the organization में हम हमको you know updates pass on करनी होती हैं तो हम memo का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, मेन पर्पज़ होता है बेसिकली memo या memorandum का। अच्छा, अगर हम प्रैक्टिकल Example की बात करें तो अज्यूम करें कि आप जो है वो एक्स वाई जी कंपनी में एज अ मैनेजर काम करते हैं, ठीक है ना, और आप जो है वो अपने सुपरवाइज़र को एक memo लिखेंगे जिसमें आप जो है वो रिक्वेस्ट करेंगे एडिशनल ऑफिस सप्लाईज, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे बेसिकली, अगर मैं आपको पूरा Sample ये दिखाऊं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जनाब सबसे पहले यहाँ पर memo या memorandum का टाइटल आता है, ठीक है ना। आ, उसके बाद जो है वो यहाँ पर रेसिपिएंट्स का नाम आता है। जैसे यहाँ पर यू नो यहाँ पे लिखा है सुपरवाइजर नेम जिसको आप लिख रहे हैं, ठीक है ना, आप सुपरवाइजर को लिख रहे हैं तो यहाँ पे सुपरवाइजर का नाम लेट से कोई भी नाम है सुपरवाइज़र का, ठीक है, यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे जो भी you know memo को लिख रहा है, ठीक है। उसके बाद जो करंट डेट होगी आप वो लिखेंगे और यहाँ पर you know subject जो भी पर्पज़ है आपका जिसमें आप memo लिख रहे हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है request for additional office supplies, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है वो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आप पूरा you know इसी तरीके से आप लिखेंगे। ये हमारा you know पूरा memo का format है। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट जो हमारे पास सेंटेंस होगा उसमें आप कोई ग्रीटिंग लिख सकते हैं, ठीक है ना। जैसे यहाँ लिखा है I hope this memo finds you well, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो आपका you know memo का मेन पर्पस है या आपका सब्जेक्ट जो है आपने उसको इंट्रोड्यूस करना है इस पर्टिकुलर you know paragraph में, ठीक है ना। जैसे यहाँ लिखा है I am writing to request additional office supplies for our department as we are currently experiencing a shortage that is impacting our productivity. सिर्फ आपने यहाँ पर you know introduce करवाना है, ठीक है ना, जो भी आपका पर्पज़ है memo लिखने का, ठीक है। उसके बाद आपने जो है वो यहाँ पर you know details जो भी हैं उससे रिलेटेड आपने यहाँ पर you know mention करनी है। अब इसके अंदर you know यहाँ पर ऑर्गेनाइज करके लिखा है बुलेट पॉइंट में, आप चाहे तो इस तरीके से लिख सकते हैं, ये you know आप पैराग्राफ फॉर्म में भी जो है वो उसको लिख सकते हैं, ठीक है ना। जो मेन पर्पज़ है बेसिकली इसका वो ये है कि you know आपका जो रीडर है उसको ईजी तौर पे you know जो भी पर्पज़ है memo लिखने का वो समझ में आ जाए, ठीक है। जैसे यहाँ पर इन्होंने you know तमाम डिटेल्स दी है कि भाई राइटिंग मटेरियल्स हमको चाहिए fifty packs of you know ball point pens, twenty packs of highlighters, thirty packs of sticky notes, printer supplies उनको चाहिए, इस तरीके से पेपर सप्लाईज। तो इस तरीके से जो भी आपको you know purpose हो आप यहाँ पे पैराग्राफ फॉर्म में भी लिख सकते हैं और आप you know organise करके बुलेट पॉइंट में भी जो है उसको लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर you know आपने एक कंक्लूजन पैराग्राफ देना है, जैसे कि यहाँ लिखा है we kindly ask for your assistance in procuring these supplies by date as it will greatly facilitates our daily operations and help us meet our targets efficiently, ठीक है। अच्छा, अगर आप you know कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट जो है वो लगा रहे हैं इस पर्टिकुलर memo के साथ, ठीक है, तो आपने you know make sure करना है उसका रेफरेंस भी यहाँ पे देना है, ठीक है। जैसे यहाँ लिखा है attached to this memo you will find a detailed breakdown of the cost associated with the requested items, we believe this investment is necessary. तो इस तरीके से आपने you know पूरे अपने memo को लिखना है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ you know बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने you know jargons को अवॉइड करना है और मेक श्योर करना है कि आपकी जो टोन हो, ठीक है ना, वो प्रोफेशनल हो, ठीक है। और आपने you know grammatical spellings वगैरह you know errors वगैरह को आपने चेक कर लेना है, ठीक है, ताकि एक प्रोफेशनल you know आपका memo क्रिएट हो। तो जनाब ये थी आज की वीडियो memo या memorandum से रिलेटेड। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमारे चैनल Knowledge Topper को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैंने you know each and everything आपको कोशिश की है कि हर पार्ट आपको you know example के थ्रू मैं आपको समझाऊं। बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में, तो काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और you know video को भी लाइक कर दीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। नेक्स्ट वीडियोज़ में और मजीद जो हमारे पास you know different topics हैं उनको कवर करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।